गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं आपका दोस्त सुंदर। आज हम बात करेंगे पेट्रोल कारों के अंदर जो Carburettor Car है उसके अंदर जो Spark plug लगाए गए हैं उसके स्पार्क होने के करंट का जो है सिस्टम उसके बारे में बात करेंगे कि उनमें जो पावर स्ट्रोक आता है Spark plug के द्वारा तो उसमें करंट कैसे उत्पन्न होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। जितने भी पेट्रोल इंजन जो पुराने थे उनके अंदर एक Spark plug लगाया गया था और Spark plug के साथ एक डिस्ट्रीब्यूटर लगाया गया था और एक एस टी कॉइल लगाई जाती थी। तो उनके बारे में हम बात करेंगे कि हमारे Spark plug कैसे काम करते हैं और वो कैसे कैसे वर्क करते हैं, तो उसके बारे में हम जानेंगे। तो हम प्रॉपर तरीके से उसी पे डिस्कस करेंगे, ना कि हम M P F I engine के बारे में बात करेंगे। ओनली फॉर हम Carburettor Car के बारे में बात करेंगे। तो Carburettor Car के अंदर क्या होता है कि इंजन जब चलता है तो उसमें सब चीज़ चालू होती है, जैसे कि सबसे पहले हमारा सक्शन होता है, फिर उसमें कंप्रेशन होता है, फिर पावर स्ट्रोक आता है। पावर स्ट्रोक तो कार्बोरेटर गाड़ी के अंदर क्या होता है, सक्शन के अंदर फ्यूल और एयर का मिक्सचर अंदर सिलेंडर के अंदर जाता है। लेकिन पावर स्ट्रोक जो होता है हमारा, वो हमारे जो हम Spark plug को करंट देते हैं तो वहाँ चिंगारी उत्पन्न होती है, यानी कि वहाँ जंप करता है करंट एक दूसरे से। जब करंट जंप करता है तो वहाँ जो हमारा करंट जंप कराते हैं हम, उस करंट में जब हमारा एयर और फ्यूल का मिक्सचर होता है उसमें जब हमारा करंट जंप करता है तो वहाँ आग लग जाती है। तो आग लग जाती है तो अब वो करंट कैसे जंप होता है उसके बारे में हम जानेंगे कि क्या होता है। हमारी कार का इंजन होता है, इंजन के अंदर होता क्या है, पूरा इंजन है, इंजन के अंदर हम क्या करते हैं, एक आपने देखा होगा एक छोटी सी एक एच डी कॉइल लगी हुई होती है और हमारे एक डिस्ट्रीब्यूटर होता है। तो डिस्ट्रीब्यूटर क्या होता है, एक कॉइल होती है हमारी, उस कॉइल में क्या होता है, दो कॉइल बनी होती है, एक सेकेंडरी और एक प्राइमरी। तो उसमें क्या होता है, दो वायर देते हैं हम बैटरी से सप्लाई। जब हम बैटरी से सप्लाई देते हैं तो क्या होता है, उससे एक, एक मोटी लीड निकलती है जिसे हम Spark plug की लीड बोलते हैं। वो मोटी लीड क्या होती है, हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर देखा होगा आप, जो केम की सहायता से डिस्ट्रीब्यूटर चलता है, केम की सहायता से हमारा डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूट होता रहता है और डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर एक पॉइंट बना, पॉइंट होता है जिसके अंदर हमें गैप बनाना होता है, पॉइंट होता है डिस्ट्रीब्यूटर को। मैं आप, अगली वीडियो में आपको पूरी तरीके से डिस्ट्रीब्यूटर को दिखा दूँगा, डिस्ट्रीब्यूटर कैसा होता है और वो कैसे करंट को जंप कराता है। तो होता क्या है कि जब हमारा इंजन घूमता है तो डिस्ट्रीब्यूटर घूमता है। डिस्ट्रीब्यूटर जो जहाँ हमारा पॉइंट है उस पर एक रोटर होता है। रोटर क्या करता है कि वो जब हमारा एक पॉइंट होता है उस पॉइंट को बारी बारी से खोलना और बंद करने का काम करता है। जब वहाँ पे करंट होता है तो वो करंट क्या होता है, टूटता और जुड़ता है, तो वो सीधा क्या होता है, हमारे जो प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल लगी हुई है, जो एचडी बोतल है उसके अंदर जाता है। जब वहाँ पे जंप हमारा वायर में करंट आना और जाना होता है तो वहाँ क्या होता है, करंट ज़्यादा उत्पन्न हो जाता है। तो वहाँ पे क्या, उसमें दूसरे जो हमारे प्राइमरी से सेकेंडरी में जब करंट जाता है तो वहाँ क्या करंट डबल ट्रिपल हो जाता है। जो डबल ट्रिपल करंट हमारा हो जाता है तो वो क्या होता है, हमारा डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर जाता है। अब डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर क्या होता है, जितने भी पिस्टन्स होते हैं उन पिस्टनों पे एक एक spark plug लगाया जाता है। जब हमारा रोटर घूमता है, रोटर के ऊपर हमने एक सेटिंग बता बैठाई होती है कि ये पिस्टन कौन से पे स्पार्क मारेगा, ये कौन से पे, उसका एक फायरिंग ऑर्डर बोलते हैं। जब वो फायरिंग ऑर्डर के अनुसार हमारा क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूटर जैसे घूम रहा होता है तो वो फायरिंग के अनुसार हमारे एच डी कॉइल पे जैसे ही हमारे डिस्ट्रीब्यूटर से ज़्यादा करंट आता है डिस्ट्रीब्यूटर पे, तो डिस्ट्रीब्यूटर क्या करता है, करंट को डिस्ट्रीब्यूट करना चालू कर देता है। जब करंट को वो डिस्ट्रीब्यूट करना चालू करता है तो क्या होता है, हमारे एक एक spark plug को पे करंट जाता है। जब जौन सा हमारा पिस्टन पावर स्ट्रोक में होता है उसे वो करंट देता है। जब उसको वो करंट मिलता है तो वहाँ स्पार्क होता है, स्पार्क हमारे फ्यूल और एयर के बीच में से जंप करता है तो वहाँ आग उत्पन्न हो जाती है। इस तरीके से हमारा spark plug काम करता है। तो अब क्या होता है, हमारी ये पुरानी गाड़ियों के अंदर क्या होता है, जो डिस्ट्रीब्यूटर होता था वो डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर पॉइंट ख़राब हो जाता था बारी बारी, तो उसके कारण से हमारे ये इंजन में बहुत दिक्कत आती थी, बारी बारी मिसिंग करना, फटाके फोड़ना और पिकअप नहीं होने के कारण। इसलिए ही कंपनी ने क्या किया, एमपीएफआई इंजन लेके आए कि ये प्रॉब्लम ख़त्म करने के लिए चाहे कॉस्ट ज़्यादा बढ़ जाए बट इंजन के अंदर प्रॉब्लम ना आए। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, इस इंजन को रिप्लेस किया और एमपीएफआई इंजन को लेके आए। अब एमपीएफआई इंजन के अंदर हम देखेंगे कि उसमें ऐसा क्या चीज़ लगा है जो करंट को वो भी ऐसे ही जंप कराता है, अब उस पर भी बात करेंगे। लेकिन अभी हम पेट्रोल गाड़ी के Carburettor engine के बारे में बात कर रहे हैं कि जो Carburettor गाड़ी के अंदर एक एस टी कॉइल होती है, जो आपने देखा होगा, उसे कई बारी फौजियों की गाड़ियों में ठंडा करते हैं, गर्म हो जाती है तो उसे पानी से ठंडा करते हैं, कपड़ा रखते हैं, तो वो क्या है, जब गर्म हो जाती है तो शॉर्ट हो जाती है, तो वहाँ से करंट वो प्रॉपर तरीके से डबल ट्रिपल गुणा में वो चेंज करता है, वो करंट चेंज नहीं हो पाता, तो डिस्ट्रीब्यूटर तक करंट नहीं पहुँच पाता, और डिस्ट्रीब्यूटर से करंट नहीं पहुँचता तो हमारे spark plug उसको क्या है, स्पार्क नहीं करना पाते, तो इसलिए वो हमारा इंजन में प्रॉब्लम आती है। तो ये उसमें जो प्लग का सीन है जो हमारा ये, पहले हमारे प्लग होते हैं, प्लगों का गैप हमें चेक करना होता है, प्लगों से हमारे जो एस टी वायर है, हाई टेंशन वायर है, वो डिस्ट्रीब्यूटर पे आती है। जितने भी पिस्टन्स होते हैं, जितने पिस्टन होंगे उन पे जितनी ही वायर आएगी, दो पिस्टन का इंजन है तो दो आएगी, तीन का है तो तीन, चार का है तो चार, जितने भी पिस्टन होते हैं उस हिसाब से हमारा डिस्ट्रीब्यूटर पे वायर आती है। और एक जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर से जो मेन वायर है जो हमारे एस टी कॉइल पे जाती है, एस टी कॉइल पे दो वायरिंग के वायर होते हैं और एक हमारे हाई टेंशन वाली लीड होती है। तो यही हमारा इलेक्ट्रिकल का करंट का एक साइकिल बनता है। जब ये साइकिल बन जाता है तो हमारा पावर स्ट्रोक के अंदर कोई दिक्कत नहीं आती। इस हिसाब से हमारा पावर स्ट्रोक हमें पैदा होता है। जब पावर स्ट्रोक हो जाने के बाद में हमारा क्या है, एग्जॉस्ट स्ट्रोक आ जाता है और जितनी भी जली हुई गैस हमारी बाहर निकल जाती है। अगर हमारा ये पावर स्ट्रोक जो इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड हो रहा है Carburettor Car के अंदर, अगर वो एकदम ओके होगा तो क्या होगा कि हमारा इंजन एकदम परफेक्टली ओके चलेगा। अब उसमें क्या होता है, कार्बोरेटर के, Carburettor Car के अंदर जो हमारा डिस्ट्रीब्यूटर है, डिस्ट्रीब्यूटर हमारे केम की सहायता से, केम के गेयर से चलता है। तो वो डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर हमारा क्या होता है, एक पॉइंट कॉइल होती है, कंडेंसर होता है और वो चीज़, तो कई बार कंडेंसर ख़राब हो जाता है तो भी हमारा इंजन प्रॉपर, कंडेंसर यही करता है कि वो कंडेंस करता है। कंडेंस बोले कि करंट को कम या ज़्यादा करने का काम करता है। और हमारे जो अंदर जो एक पॉइंट है, यानी कि हमारे पॉइंट्स बने हैं, पॉइंट जो करंट को तोड़ना और जोड़ने का काम करता है डिस्ट्रीब्यूटर के रोड के द्वारा जब हमारा घूमता है तो हमारे वहाँ एस टी कॉइल पे करंट जाता है। तो वो क्या करता है, जंप करता रहता है करंट, तो वहाँ पे करंट हमारा उत्पन्न होता है ज़्यादा। जैसे आपने देखा हमारे ट्रांसफ़र होते हैं बिजली के ट्रांसफार्मर, उनमें भी ऐसे ही होता है, एक सेकेंडरी कॉइल होती है, एक प्राइमरी कॉइल होती है। तो वो क्या करते हैं, एक कॉइल में हम करंट देते हैं तो उसमें ये होता है अगर हमें अपचाई लेना है तो किसमें करंट देना है और अगर लोअर करना है तो उसे इसी हिसाब से हमारा ये डिस्ट्रीब्यूटर काम करता है। तो I hope कि आपको ये डिस्ट्रीब्यूटर के बारे में पता लग गया होगा, इलेक्ट्रिकल करंट कैसे हमारे spark plug तक हमारा जाता है और कैसे काम करता है। तो thank you, wish you well. और आप इस वीडियो से अगर कुछ थोड़ा भी समझे तो thank you, मैं आपका धन्यवाद देता हूँ। Thank you, thank you.